नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel jobs today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार पीएससी की नई भर्ती आई है 2022 के लिए, जिसके बारे में हम जानकारी देंगे आप सभी को। महिला एवं पुरुष दोनों ही कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 286 यानी दो सौ छियासी पदों पे ये वैकेंसी जो है आई है। और सैलरी आप लोग की जो स्टार्ट होगी वह पैंतीस हज़ार छः सौ से पर मंथ आप लोग का सैलरी जो है स्टार्ट होने वाला है। Last Date इस वैकेंसी के लिए जो रखा गया है वह 10 फरवरी 2022 का समय रखा गया है और ऑनलाइन फॉर्म जो है शुरू हो चुकी है। सभी जानकारी आपको यहाँ देने वाले हैं। नोटिफिकेशन भी इसकी आ चुकी है, तो कौन-कौन से कैंडिडेट जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं डिटेल में मैं बताऊंगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, साथ में एज लिमिट क्या रखी गई है और फीस क्या है, ये तमाम चीज़ आपको आगे चल के वीडियो में देखने को मिलेगी इसकी Official Notification पे। आगे बढ़ेंगे उससे पहले मैं आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, पहली बार अगर चैनल पे विजिट करें तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि दोस्तों आप सभी के लिए इसी तरह की जो है वह खबर लेके आते रहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और देते हैं सभी जानकारी डिटेल में। ये रही दोस्तों इसकी Official Notification और यहाँ पे डिटेल देख सकते हैं। जो विज्ञापन संख्या है one oblique two thousand twenty two की नगर विकास एवं आवास विभाग की तरफ से ये वैकेंसी जो है निकाली गई है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। और बिहार के अंतर्गत सहायक लोक स्वच्छता एवं जो अपशिष्ट प्रबंधक है, ठीक है, पदाधिकारी के कुल जो है दो सौ छियासी पदों पे ये वैकेंसी है। डिटेल में आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। देखिए जनरल के लिए यहाँ पे जो है वह कुल 115 पोस्ट है, जिसमें से जो है वह दिया गया है कि जो भी महिला कैंडिडेट है जो 35% आरक्षण मिलती है सभी को पोस्ट में किसी भी वैकेंसी पे, तो उसके लिए यहाँ पे जो है इस रॉ में आपको जो है टोटल पोस्ट देखने को मिल जाएंगे। जो जनरल है उनके लिए 200 जो है यहाँ पे 115 पोस्ट है। जो ईडब्ल्यूएस है उनकी जो है 28 पोस्ट है। ओबीसी के लिए जो है, जो बीसी के लिए 46, ईबीसी के लिए 3, जो एससी के लिए है 51 और यहाँ पे जो है वह जो एसटी के लिए है 34 और जो महिला है, ठीक है, पिछड़े वर्ग के, उनके लिए 9 पोस्ट रखी गई है। तो यहाँ से तो आप लोग इसके बारे में डिटेल में तो आपको जानकारी मिल गई है। अब यहाँ पे बात कर ले जो आपका वेतन कितने से स्टार्ट होगा, तो वेतन स्तर जो है आपका लेवल वह 7 से स्टार्ट होगा, करीब पैंतीस हज़ार पाँच सौ पर मंथ से आपका यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है। शैक्षणिक योग्यता के बारे में हम बाद में बात करेंगे, उससे पहले एज के बारे में बात कर लूँ। एज आप सभी का जो है 21 वर्ष से स्टार्ट होगी और 37 वर्ष तक यहाँ पे रखी जा रही है। जो कैंडिडेट जनरल से हैं, जनरल जो भी कैंडिडेट हैं पुरुष, तो उनके लिए 21 वर्ष से लेके 37 वर्ष तक वो आवेदन कर सकते हैं। अगर पिछड़ा वर्ग के या अत्यंत पिछड़ा वर्ग की जो महिला एवं पुरुष हैं, ठीक है, तो उनके लिए जो है यह 40 वर्ष तक का उम्र रखा गया है। वहीं पे अगर अनुसूचित जाति और जनजाति है पुरुष या महिला, उनके लिए 42 वर्ष है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। जो एज में रिलैक्सेशन होती है वो भी आपको दिया जाएगा। ओबीसी वालों के लिए 3 साल की और एससी एसटी वालों के लिए यहाँ पे 5 साल की जो है छूट मिलने वाली है। एज का कैलकुलेशन 22/1/2021 से किया जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। जिसमें बात आती है चयन प्रक्रिया की, जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। देखिए यहाँ पे कहा गया है विज्ञापन विज्ञापित पदों के लिए जो है विरुद्ध नियुक्ति हेतु जो सुयोग्य उम्मीदवार होंगे उनका चयन के लिए जो है लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। रिटन एग्जाम के बेस पे उनका जो है सिलेक्शन होगा। क्या होता है कि बहुत सारे एग्जाम में जो इंटरव्यू होती है वो भी होती है, लेकिन इसमें आपकी इंटरव्यू नहीं होगी, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। वहीं पे इसकी लिखित परीक्षा के ऊपर बात कर ले कि लिखित परीक्षा जो है क्या क्या यहाँ पे होगी। लिखित परीक्षा दो पत्रों की जो है होगी, जिसमें अनिवार्य पत्र एक एवं अनिवार्य पत्र दो होंगे। प्रथम पत्र सामान्य अध्ययन वस्तुनिष्ठ होगी, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप, और जो अनिवार्य पत्र सेकेंड भी है वो भी वस्तुनिष्ठ ही होगी, जिसमें रसायन, पर्यावरण विज्ञान अथवा रसायन सिविल, पर्यावरण विज्ञान, लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण, जैव प्रौद्योगिकी तथा प्लानिंग, आर्किटेक्चर के जो है वह उसमें क्वेश्चन आपके होने वाले हैं। अब यहाँ पे दोस्तों ये इसकी रही जो सिलेबस है कितने समय की रहेगी, तो सभी का दिया गया है। आप लोग का जो है प्रश्नों की संख्या कुल 125 होगी और इसमें कुल जो है वह 100 अंकों का यहाँ पे क्वेश्चन होने वाला है। और भी डिटेल है जिसके बारे में आपको अलग से किसी और वीडियो में इसके सिलेबस के ऊपर डिस्कस करूंगा। दोस्तों मैं बता दूं, वेतन आप लोग का तो जो दिया जाएगा उसके अलावा शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे किसी भी जो है वह यहाँ पे बताया गया है कि परिणित जो विश्वविद्यालय से रसायन शास्त्र या पर्यावरण विज्ञान में जो है स्नातक अगर आपने किया है, यानी कि केमिस्ट्री या पर्यावरण विज्ञान से अगर आपने जो है वह ग्रेजुएट किया है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अथवा या रसायन सिविल में, यानी कि यहाँ पे जो है बताया गया है कि केमिस्ट्री सिविल से अगर आपने या पर्यावरण विज्ञान या लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण जैव प्रौद्योगिकी में आपने जो है बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग किया है, यानी कि बीटेक की डिग्री अगर आपके पास है, इन सभी से किसी एक भी ट्रेड से, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो मैंने तो आपको सभी जानकारी दे दी है। अगर आपके मन में कोई भी तरह के अगर डिटेल आपको और भी लेना हो या कुछ सवाल या सुझाव देना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।